अस्सलामुअलैकुम, मैं ज़ुलेखा अरफात ज़ुलेखास किचन से। तो मैं यहाँ पर बिरयानी की फिर से रेसिपी लाई हूँ। वैसे मेरी इस बिरयानी की सीरीज़ है, पूरी प्लेलिस्ट है, लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर है, आप वहाँ चेक कर लीजिएगा। तो इस बार मैं बना रही हूँ बढ़िया सा लजीज, लज्जतदार और मज़ेदार bbq chicken biryani. आहा, बहुत ही मज़ेदार लगती है खाने में। अच्छा, वो जो साइड पर रखी है, मैं वो जो ग्रीन कोतमीर वाली जो चटनी आती है दही वाली, मैंने वो बनाई है, उसका लिंक भी आपके लिए डिस्क्रिप्शन के अंदर है, आप वहाँ चेक कर लीजिएगा। तो चलिए झटपट बनाते हैं, साधारण यानी ऑर्डिनरी इंग्रेडिएंट से एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी बिरयानी बनाते हैं आज की। चलिए तो चलिए सबसे पहले हम ड्राई मसाला बना लेते हैं। तो एक प्लेट के अंदर ये है एक टेबलस्पून साबुत धनिया, एक डांडी दालचीनी की, 10-12 काली मिर्च, 7-8 लौंग, एक बड़ी इलायची काली वाली, एक बादियान का फूल, एक टेबलस्पून ज़ीरा, नॉर्मल वाला सफ़ेद ज़ीरा, और ये 3-4 सूखी लाल मिर्च। ये सारों को एक मिक्सर जार के अंदर डालकर, बिना पानी डालकर इस तरीके से पाउडर हुए तक पीस लीजिए और इसे साइड पर रख दीजिए। चलिए अब चिकन को जिसमें मैरिनेट करके रखेंगे उसका मैरिनेशन बना लेते हैं। तो एक टेबलस्पून भरकर अभी जो मसाला पीसा है वो डाल दीजिए, 2 टेबलस्पून गाढ़ी दही भी डाल दीजिए, 1/4 छोटा चाय का चम्मच हल्दी पाउडर, आधा छोटा चाय का चम्मच नमक या स्वाद अनुसार नमक डालिएगा, एक छोटा चाय का चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, एक टेबलस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट और 1.5 टेबलस्पून नींबू का रस। चुटकी भर तंदूरी फूड कलर भी डाल दीजिए, आपने नहीं डालना तो ऑप्शनल है। बहुत अच्छे से सबसे पहले तो इसे मिक्स कर लीजिए ये मैरिनेशन को। मैं ना तकरीबन ये है 600 ग्राम चिकन, 650 तक होगी, 600 650 तक। आप चाहें तो आधा किलो भी ले सकते हैं। चर्बी निकाल लिए, 2-3 पानी से धो लिया और मैंने इस तरीके से आगे पीछे दोनों ओर से स्लिट मार लिया चिकन को। वैसे भी छोटी चिकन है लेकिन मैंने पीसेस बड़े रखे हैं, तो ये मैरिनेशन के अंदर डाल दीजिए चिकन को, जिसके पीसेस बड़े हैं लेकिन चिकन छोटी है, मतलब 600 से 650 ग्राम है। बहुत अच्छे से मिक्स कर लीजिए और इसे साइड पर रख दीजिए। आप चाहें तो ढक कर रात भर फ्रिज के अंदर रख सकते हैं या फिर ढक कर 2-3 घंटे के लिए फ्रिज में मैरिनेट होने रहने दीजिए। यहाँ पर तकरीबन मैंने लिए हैं आधा किलो बासमती, मतलब 500 ग्राम बासमती चावल हैं। 2-3 पानी से धो के साफ पानी के अंदर आधे घंटे के लिए मैंने भिगाने रख दिया है। जब आधा घंटा हो जाएगा तो ज़्यादा पानी डालकर, नमक भी ज़्यादा डालकर उसे बॉईल करने रख दीजिए। थोड़े से गरम मसाले डाल दीजिए और तकरीबन 90 टू 95% हो जाए वहाँ तक बॉईल कर लीजिए। जब 95% हो जाए तो ड्रेन करके इसे साइड पर रख दीजिए। 2 घंटे हो चुके हैं चिकन मैरिनेट होके, तो चलिए बारबेक्यू बना लेते हैं, चिकन को फ्राई कर लेते हैं। तो एक कढ़ाई के अंदर तेल डाल दीजिए, थोड़ा तेल के साथ 2 टेबलस्पून मक्खन डाल दीजिए। मेल्ट हो जाए मक्खन तो यहाँ पर सारी चिकन मैरिनेशन के साथ डाल दीजिए। चूल्हे को कर दीजिए मीडियम आंच और तकरीबन बार बार चलाते हुए चिकन को मीडियम आंच पर दो तीन मिनट तक फ्राई कर ले। जब दो तीन मिनट हो जाए तो चूल्हे को कर दीजिए स्लो आंच और ढक कर इसे तकरीबन बारह तेरह मिनट तक स्लो आंच पर पकने दीजिए। चलिए तकरीबन 12-13 मिनट हो चुके हैं। जैसे मैंने कहा था मेरी चिकन छोटी है तो वो पक चुकी है। चूल्हे को मैंने कर दिया फास्ट आंच और इसे फास्ट आंच पर बार बार चलाते हुए इस कदर चिकन को ड्राई आउट कर लें। जब अच्छे से कम्प्लीटली ड्राई आउट हो जाए इस कदर चिकन तो इसका कर दीजिए चूल्हा सबसे पहले तो बंद और बीच में एक स्टील की वाटी रख दीजिए। पाँच मिनट पहले ना मैंने कोयले को गर्म करने रख दिया था, तो स्टील की वाटी के अंदर कोयला डाल दीजिए गर्मा गर्म और उसके ऊपर तेल, घी या मक्खन डालिए। क्विकली उसे डालने के बाद ढक दीजिए और दो तीन मिनट तक इस तरीके से ये टांडा रहने दीजिए। कोयले का एक खुशबू आएगी तो बढ़िया लगेगा। तो ये बन गई हमारी बारबेक्यू चिकन। अब बढ़िया सी बारबेक्यू चिकन की ग्रेवी भी बना लेते हैं। तो उसके लिए एक आसान तरीका है, एक छोटा चाय का चम्मच एक प्याले के अंदर डाल दीजिए कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर का, आधा छोटा चाय का चम्मच गरम मसाला पाउडर, आधा छोटा चाय का चम्मच नमक, वन फोर्थ छोटे चाय का चम्मच हल्दी पाउडर, छः सात आलू बुखारे हैं ये मैं डाल देती हूँ इसके अंदर, दो तेज पत्ता, तीन चार हरी इलायची, एक बादियान, एक डंडी दालचीनी की, एक बड़ी इलायची काली वाली और ये जो हमने मसाला बना के रखा था तो ये मैं तीन छोटे चाय के चम्मच डाल रही हूँ जो सबसे पहले मसाला बना के रखा था। और अब इसे साइड पर रहने दीजिए। अब एक कढ़ाई के अंदर तेल डाल दीजिए अपने हिसाब से और इसके अंदर जब तेल गर्म हो जाए तो फास्ट आंच पर प्याज डाल दीजिए। तकरीबन मैंने डाली है दो मीडियम साइज़ की थी और एक छोटी प्याज थी, तो स्लाइस करी हुई प्याज डाल दीजिए और इसे भी बार बार चलाते हुए लाइट गोल्डन ब्राउन होने दीजिए प्याज को, बिरिस्ता बना लीजिए। जब प्याज लाइट गोल्डन ब्राउन हो जाए तो चूल्हे को कर दीजिए स्लो आंच और एक झारा लीजिए, उससे ये प्याज को नितारिए और दूसरे वाले जो चम्मच है ना उससे प्रेस करते जाइए, जो भी तेल है ना एक्सेस वो निकल जाए और इस तरीके से आपको सारी प्याज मिल जाएगी। एक टिश्यू पेपर के ऊपर डाल दीजिए और साइड पर रख दीजिए। अब सेम यही तेल के अंदर दो मीडियम साइज़ के टमाटरों को पहिए की शेप में काट कर डाल दीजिए। एक टेबलस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट भी डाल दीजिए और आधे एक मिनट तक फ्राई कर लीजिए। जब आधा एक मिनट हो जाए तो चूल्हे को कर दीजिए स्लो आंच और ढक कर इसे तीन मिनट तक पकने दीजिए। जब तीन मिनट हो जाए तो अब मैं ये खोल लेती हूँ। ये देखिए कितने अच्छे से मैश हो गए ना स्लो आंच पर। तो अब मैं स्पेचुला की मदद से इस कदर मैश भी कर लेती हूँ मेरे ये जो टमाटर है, तो आप देख सकेंगे ये देखिए बहुत अच्छे से घुल चुके हैं ना, एकदम पल्प में फॉर्म हो चुके हैं। तो अब मैं डाल देती हूँ आधा कप दही डाल दीजिए गाढ़ी और इसी के साथ साथ जो मसाला हमने साइड पर रखा है वो सारा इसी समय डाल दीजिए। चूल्हे को कर दीजिए मीडियम आंच और इसे बार बार चलाते हुए दही को मीडियम आंच पर भून लीजिए। तब तक भूनना है जब तक तेल नहीं छूट जाता। बार बार चलाते रहिएगा, नहीं तो कडल अप ना हो जाए ना। जब आप देखें कि हल्का हल्का तेल छूटने लगा है तो ये जो बिरिस्ता हमने साइड पर बना के रखा था फ्राइड ऑनियंस का, आधी ले लीजिए और आधी प्याज को इस तरीके से हाथों की मदद से क्रश करके डाल दीजिए।
इसी के साथ साथ तीन चार हरी मिर्चियों को तोड़कर, बीच में से तोड़कर डालिएगा, स्लिट मत करके डालिएगा। अच्छा, मैं है ना हरी मिर्ची के बाद यहाँ पर ये डाली हूँ जो हमारी चिकन पक चुकी है वो वाला शॉट, माफ़ी चाहती हूँ आ नहीं पाया, लेकिन मैंने सिर्फ चिकन डाल दिया और इसे चला लीजिए। चूल्हा चाहे तो स्लो कर सकते हैं। जो भी मसाला है कढ़ाई के अंदर मैं वो सारा ले लेती हूँ। इसके साथ साथ एक आधे एक मिनट तक मसाले में स्लो आंच पर पकने दीजिए। जब अच्छा पक जाए तो यहाँ पर खूब सारी बारीक कटी हुई कोतमीर डाल दीजिए, यानी कि हरा धनिया, और चूल्हे को कर दीजिए बंद। अब मैं वही पतीली में तो नहीं बना रही क्योंकि बहुत बड़ी पतीली है, तो अब मैं क्या कर रही हूँ, जिसमें मैंने चिकन बनाई थी वही पतीली मुझे सही लग रही है। तो यहाँ पर पहले तो नीचे जो चावल बॉईल करे हुए हैं 90-95% उसे मैंने इस तरीके से लगा दिया। उसके बाद ये जो चिकन है ये बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बोल के सारी डाल दीजिए मसाले के साथ। सारा मसाला भी डाल दीजिएगा हाँ चिकन का, और फैला दीजिए हाँ चिकन को और मसाले को भी। और ये है वन फोर्थ कप दही, इसके अंदर मैंने थोड़ा सा जर्दे वाला कलर डाला है और उसे बहुत अच्छे से फेंट कर हमारी ये जो चिकन है इसके ऊपर इस तरीके से ऑल ओवर ड्रिजल कर दीजिए। आपने नहीं डालना है तो आप ये वाला स्टेप स्किप भी कर सकते हैं। अच्छा, इसके बाद खूब सारी बारीक कटी हुई कोथमीर यानी कि हरा धनिया डाल दीजिए और जो बिरिस्ता आपने साइड पर रखा है वो भी थोड़ा सा डाल दीजिए चारों ओर। जो बाकी की जो चावल है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बोलकर उनको इसके ऊपर डाल दीजिए हमारी चिकन bbq chicken की ग्रेवी के ऊपर पूरे अच्छे से फैला दीजिए। जब बॉईल करे हुए बासमती चावल की तह लगा दें लास्ट में, तो इसके ऊपर थोड़ी सी ये प्याज का जो बिरिस्ता है बचा हुआ वो डाल दीजिए, थोड़ा सा कोथमीर यानी कि हरा धनिया डाल दीजिए। आप चाहें तो पुदीना भी बारीक काट कर डाल सकते हैं। मैं यहाँ पर मैं हमेशा बिरयानी में ना दो तीन टेबल स्पून जितना ये डाल देती हूँ असली घी, लेकिन इस बार नहीं डाल रही क्योंकि अच्छा खासा तेल है हमारी बिरयानी के अंदर, नीचे वाले उसके अंदर मसाले के अंदर। वो जो पाउडर बच गया था, याद है जब सबसे स्टार्ट में बनाया था वो वाला पाउडर बच गया, उसको मैं थोड़ा सा स्प्रिंकल कर देती हूँ और इसे ढक कर स्लो आंच पर तकरीबन पंद्रह मिनट तक रहने दीजिए। इस जगह पर मैंने थोड़ा सा टिश्यू पेपर डाल दिया क्योंकि दम पर है तो ऑब्वियसली कोई भी भाप बाहर नहीं आनी चाहिए। चलिए पंद्रह मिनट हो चुके हैं और बढ़िया सी मेरी जो बिरयानी है bbq chicken वाली बन चुकी है। चूल्हे को मैंने कर दिया है बंद, लेकिन साइड पर आप देख सकते हैं कोयला जला हुआ है। फिर से एक कोयले का टांडा दूंगी तो एक प्याली रख दीजिए स्टील की, गरम-गरम कोयला रख दीजिए और इसके अंदर तेल, घी या बटर डालिए, क्विकली और इमीडिएटली ढक दीजिए और तकरीबन दो पाँच मिनट तक ऐसे ही रहने दीजिए। मैं तो दस मिनट ही रहने दी थी और दस मिनट के बाद मैंने इसे खोल लिया है। तो ये बन गई हमारी one of the best biryani जिसका नाम है bbq chicken biryani. बहुत ही लजीज और लज्जतदार बिरयानी बनती है, आप उंगलियां चाटते रह जाओगे इंशाल्लाह।
अब इसे गर्मा गर्म एक प्लेट में निकालें। थोड़ी सी मैं तो कोथमीर यानी कि हरा धनिया डाल दूंगी और थोड़े से साइड पर मैंने बिरिस्ता भी रखा है वो भी स्प्रिंकल करूंगी। और इसे जो hari chutney है, जो दही वाली जो चटनी है उसके साथ सर्व करूंगी। वैसा उसका लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर है, आप वहाँ चेक कर लीजिएगा। दो तीन पॉइंट शेयर करनी थी। हरी मिर्चियाँ, लाल मिर्चियाँ का पाउडर जो है अपने स्वाद अनुसार डालिएगा। जो भी तरीके का स्पाइस मैंने इस recipe में डाला है आप आपके हिसाब से एडजस्ट कीजिएगा। अच्छा, जो आ, मेरी पतीली थी वो मोटी थिक बॉटम की थी तो मैंने नीचे तवा नहीं रखा था, गरम तवा। लेकिन अगर आपकी पतीली पतली हो तो नीचे पहले तो गरम करके तवा, पाँच मिनट पहले तवे को गरम कर लीजिए फास्ट आंच पर, फिर उसके ऊपर ही आपकी बिरयानी की पतीली रखिए, स्लो आंच करके ढककर उस पर आप चाहें तो कुछ वजन भी रख सकते हैं और उसे पंद्रह बीस मिनट के लिए दम पर रहने दीजिएगा। मैंने फूड कलर ऊपर चावलों के ऊपर नहीं डाला था क्योंकि आपने देखा मैंने दही के साथ नीचे जो चिकन की हमारी ग्रेवी थी बारबेक्यू उसके अंदर डाला था, तो उससे ज़्यादा बेटर रिजल्ट आता है, तो मैंने इसके लिए डाला था। लेकिन आप चाहें तो वो स्किप करके ऊपर से चावलों पे डाल सकते हैं कलर। अगर आपको ऊपर के जो चावल, सादे चावल और ज़्यादा सॉफ्ट चाहिए तो वन फोर्थ कप पानी या फिर वन फोर्थ कप दूध चावलों के ऊपर छिड़क दीजिएगा। उसके बाद कोथमीर और जो बिरिस्ता है वो डालिएगा और फिर ढाकिएगा।
तो है ना मज़ेदार recipe आज की। अगर ये recipe बनाए तो मेरे साथ कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर कीजिएगा। मुझे आपके कमेंट्स पढ़ने बहुत अच्छे लगते हैं। recipe अच्छी लगे तो लाइक कीजिए, उससे ज़्यादा अच्छी लगे तो अपने फैमिली और फ्रेंड्स में इस वाले वीडियो की लिंक ज़रूर फॉरवर्ड कीजिएगा। नए हो तो सब्सक्राइब भी कर दीजिए। फिर से हाजिर होंगी नई शानदार दमदार recipe के साथ। अंटिल then take care, अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।